कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर तीन ऐसे अल्ट कॉइन हम देखने वाले हैं जो कि आने वाले टाइम के अंदर शॉर्ट टर्म में Pump भी हो सकते हैं, लॉन्ग टर्म में एक अच्छा खासा प्रॉफिट भी दे सकते हैं। जैसे 2021 के अंदर सोलाना आया, अच्छा खासा प्रॉफिट दिया, पॉलीगॉन ने अच्छा खासा प्रॉफिट दिया और भी काफ़ी सारे अल्ट कॉइन ने अच्छा खासा प्रॉफिट दिया। वैसे ही हम तीन ट्रेंडिंग Cryptocurrency देखने वाले हैं। उतना ही नहीं, आज के दिन हम ये भी आपको दिखाने वाले हैं कि चार महीने पहले, पाँच महीने पहले भी हम वीडियो बनाते थे, वहाँ पर कौन-कौन से कॉइन का लिस्ट शेयर किया था। आज की तारीख में वो कॉइन क्या कर रहे हैं, क्या प्रॉफिट में चल रहे हैं या लॉस हो रहा है, अगर प्रॉफिट में है तो कितना, लॉस में है तो कितना और क्या करना चाहिए। तो जो लोग ये देखना नहीं चाहते हैं कि कौन सा लिस्ट था और क्या करना चाहिए, पुराना लिस्ट शेयर करूंगा, वो लोग पहले चार पाँच मिनट को स्किप कर दे, पाँच छः मिनट को स्किप कर दे, बाद में वीडियो देख ले, क्योंकि हमने लास्ट में बताया है कि तीन अल्ट कॉइन कौन से वो Pump होने वाले हैं, वो लास्ट का लिस्ट है। और शुरुआत में पहले मैं थोड़ा हिस्ट्री दिखाऊंगा ताकि हमारा काम का भी आपको पता चलेगा कि काम हमारा कैसा रहता है, क्या हम सेंडी लगा रहे हैं या रियल में कुछ काम अच्छे से कर रहे हैं, वो पता चलेगा।
से कोई ने ट्रेंडिंग के अंदर रहने की हाई पॉसिबिलिटी है, मतलब कि सबसे पहले थोड़ा सा मार्केट ग्रीन होगा और ये जो कॉइन हम देखने वाले हैं बहुत ज़्यादा हाई पॉसिबिलिटी है कि कुछ पहले प्रॉफिट ज़्यादा दे दे, मतलब पहले ही चलना स्टार्ट कर दे, पचास परसेंट साठ परसेंट ईजिली आपको प्रॉफिट देखने को मिले। उसमें पहला आएगा सुई Cryptocurrency. इसके अंदर आप एसआईपी कर सकते हो, डॉलर कॉस्ट एवरेज भी कर सकते हो, पार्ट में करना है। 0.45 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है।
तो दोस्तों हमने देखा सुई के अंदर 0.45 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा था। आज की तारीख में देखिए सुई 1.5 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। कैलकुलेशन निकालेंगे कि मैं प्रॉफिट के बारे में क्यों बताता हूँ, क्योंकि उन टाइम के अंदर जिन जिन लोगों ने 0.45 के बाद तो थोड़ा और भी डाउन गया था, बट 0.45 में अगर एवरेज भी किया है, इस जोन में चल रहा था, तो देखिए टाइम पे एंट्री दिलवाया और तकरीबन अभी देखेंगे 267% Pump है, तो 70-80% प्रॉफिट करना बिल्कुल बनता है, क्योंकि ये 300% के आसपास Pump हो चुका है।
नेक्स्ट आईडी प्रोजेक्ट, जैसे कि बैकअप बाइनेंस का बैकअप है, इसके पीछे 0.21 डॉलर, एक डॉलर गया था, डाउन ही डाउन।
तो देखिए दोस्तों आईडी Cryptocurrency 0.21 डॉलर उन टाइम के अंदर चल रहा था, चार ही महीने पहले की बात है। अभी देखते हैं। तो दोस्तों आईडी Cryptocurrency आज के दिन Pump हुआ है 0.5 डॉलर।
Zero point twenty eighteen dollar के आसपास अक्लूमेंट किया होगा, क्योंकि पार्ट वाइज आप लोगों के साथ ये डिटेल्स है वो शेयर की थी। कैलकुलेशन निकालते हैं, प्राइस रेंज निकालते हैं, जीरो पॉइंट ट्वेंटी को यहाँ पे हम ध्यान में लेंगे और ये पंप जो हुआ है डेढ़ सौ परसेंट के आसपास पंप हुआ है, मतलब काफ़ी अच्छा खासा पंप हुआ है। तो इसमें से भी sixty seventy percent profit book करना बनता है। ऐसे ही मैंने हवा में तीर एक बार भी नहीं मारा है, मैंने कोशिश की है, क्रिप्टो मार्केट रिस्की है, बट तो भी कोशिश की है कि बड़े बड़े बेकर के ही प्रोजेक्ट को उठाया जाए, वही लिस्ट देखा जाए और उसी के अंदर ही एसआईपी किया जाए, ताकि हम रिस्क को मिनिमाइज़ कर सकें।
तो इजीली 0.4 0.5 डॉलर तक ये आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बात करेंगे ऑप्टिमिज्म। काफ़ी ज़्यादा ये ब्लॉकचेन ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग के अंदर रही है और अभी भी ट्रेंडिंग के अंदर है। 1.38 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। जैसे कि इसने थोड़े टाइम पहले एक वीक भी मारा था, ढाई तीन महीने पहले 0.8 0.9 डॉलर के आसपास आया था, वहां पर एक बाइंग आपको दिखाया था। अगेन यहाँ पर 1.38 करंट टाइम के 1.2 और 1.1 दो तीन पार्ट के अंदर आप इसे देखना, नेक्स्ट बुल मार्केट के अंदर तगड़ा एक Cryptocurrency चल सकता है। ये आपके पोर्टफोलियो में होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बट पार्ट वाइज लेना है।
तो देख सकते हैं दोस्तों कि ऑप्टिमिज्म 1.3 डॉलर ट्रेड कर रहा था। और दोस्तों अभी की बात करेंगे तो 3.2 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो अभी आपको पार्ट वाइज लेने की बात कही थी, 1.20 के आसपास भी पार्ट बनाया होगा क्योंकि ये आया था ऑलरेडी 1.1 के आसपास, वहाँ से ही बाउंस बैक हुआ है। देखिए ये वीडियो हमने क्लियर कट बना दिया है। अब कैलकुलेशन निकालेंगे कि अभी कितना चल रहा है, तो 200% पंप हुआ है। तो दोस्तों टाइम पे एग्जिट करना भी बनता है, ऐसे ही मैं कभी भी नहीं बताता हूँ, हवा में कभी तीर अपना होता नहीं है। और ये सभी प्रोजेक्ट बार बार मौका देंगे, टाइम पे एंट्री मारे और टाइम पे एग्जिट करे। तो लोग क्या कर रहे हैं, उल्टा लिख रहे हैं। उन टाइम के अंदर भी उल्टा लिख रहे थे, अभी भी उल्टा लिख रहे हैं, क्योंकि उन टाइम के अंदर ये लगता था कि आप तो यार क्रिप्टो मार्केट डाउन ही जा रहा है, आप कुछ ना कुछ दिखाते रहते हैं। चार महीना पाँच महीना लग गया, बट प्रॉफिट देखे, इतना कहीं भी आपको प्रॉफिट देखने को नहीं मिला होगा। तो ऑप्टिमिज्म ने एक अच्छा खासा प्रॉफिट दिया और अगेन आपको दो डॉलर के आसपास मिल सकता है, डेढ़ डॉलर के आसपास मिल सकता है। आप उसे आसानी से अक्लूमेंट कर सकते हैं, part wise exit and part wise entry बनाए, बीस तीस परसेंट होल्ड रखें।
काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बट पार्ट वाइज लेना है। नेक्स्ट बात करेंगे आर्बिट्रम। आर्बिट्रम भी ARB token, ARB crypto currency भी सेम टू सेम ऑप्टिमिज्म की तरह आपके पोर्टफोलियो के अंदर होना चाहिए। बट जब ए एक डॉलर से नीचे 0.9, 0.8 एंड 0.7, 0.6 उस तरीके से लेना है। अभी चल रहा है 0.81, पार्ट वाइज लेना है।
तो zero point eighty one dollar के ऊपर ट्रेड कर रहा था, तब हमने आर्बिट्रम के बारे में यहाँ पर बताया था।
आज की तारीख में हम देखेंगे तो आर्बिट्रम चल रहा है 1.84 डॉलर, जो कि ढाई डॉलर के आसपास गया था। और बॉटम की बात करेंगे, अगर आपने पार्ट में ही लिया है, 0.7 की भी बात हुई थी, आपने वीडियो के अंदर सुन लिया होगा। अगर आपने पार्ट में लिया और एवरेज 0.8 भी किया है, देखो 0.8 से ही बाउंस बैक मिला है, मतलब यहाँ पर क्लियर कट वीडियो हमने टाइम पे ही मारा था और तकरीबन 2.4 तक गया था, मतलब 200% के आसपास प्रॉफिट दे दिया है। तो दोस्तों प्रॉफिट धीरे धीरे बुक करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें अगेन आपको डिप देखने को मिलेंगे और तब वापस हम वीडियो बनाएंगे कि एंट्री करें।
नेक्स्ट बात करेंगे फ्लोकी इनु। मेम Cryptocurrency है, बट एक लॉजिकली बात है कि बाइनेंस के अंदर आने के बाद एक बार भी ये Pump नहीं हुआ है। बाइनेंस से पहले Pump हुआ है, बाइनेंस का न्यूज़ आया तब भी, भी Pump हुआ है, बट बाइनेंस के अंदर आने के बाद एक बार भी प्रॉफिट नहीं दिया है, नीचे गया है। तो एक बार ये प्रॉफिट देगा आपको, अच्छा देगा, एक बार क्या बार बार भी देगा, बट एटलीस्ट एक बार तो देगा। 0.4 टाइम जीरो सिक्सटीन डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है।
तो देखिए दोस्तों फ्लोकी 0.4 टाइम जीरो सिक्सटीन, तो आज की तारीख में देखेंगे तो 0.4 टाइम जीरो ट्वेंटी सेवन डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। ऐसा नहीं कि हमने प्रॉफिट बुक नहीं करवाया, यहाँ पे एक दो वीडियो ऑलरेडी पहले भी दे चुके हैं, जो कि हमारे रेगुलर फॉलोअर्स है उसको बिल्कुल आइडिया होगा। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि प्रॉफिट कितना दिया। ये यहाँ से उठाया था 16 के आसपास से, और फिर एक मस्त वाला हमने रैली भी देखा। तो यहाँ पे हम कैलकुलेशन करके देखेंगे, प्राइस रेंज निकालेंगे कि पहले अगर टाइम पे एंट्री बनाया था उस टाइम पे एग्जिट भी किया था, डेढ़ सौ परसेंट के आसपास प्रॉफिट दिया, और अभी भी देखेंगे तो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट प्लस चल रहे हैं।
नेक्स्ट पिप, नया Cryptocurrency था, बाइनेंस में लिस्ट होने के बाद Pump नहीं हुआ है। मीम है, तो ध्यान देखिए कीजिए, मीम के अंदर 100% पोर्टफोलियो में से 0.5% ही पोर्टफोलियो देना है। 0.5% इसको, 0.5% आप फ्लोकी को दे सकते हो धीरे धीरे। पिप का प्राइस चल रहा है zero point triple zero triple zero sixty seven. कोई
तो देखिए दोस्तों पिप का प्राइस चल रहा है जीरो पॉइंट छः time zero sixty seven dollar.
नहीं बताएगा ये प्राइस ठीक है खरीदने के लिए, जबकि सेल करना होगा तब मैं आपको बता दूंगा।
तो यहाँ पर यह भी बताया कि खरीदने के लिए प्राइस ठीक है, आप इसे पार्ट दे सकते हैं। अब यहाँ पे प्राइस एक्शन देखते हैं। दोस्त प्राइस ठीक है, इसका मतलब यही निकला कि प्राइस वहाँ से ही बाउंस बैक हुआ है जीरो पॉइंट छः टाइम जीरो सिक्स के आसपास से। बेचने के लिए आपको बताया गया था, ऐसा नहीं कि नहीं बताया गया था। तो यहाँ पर बेचने के लिए भी आपको यहाँ पर कुछ डिटेल शेयर किया था। मैं परसेंटेज पहले बता देता हूँ कि ये 200% के आसपास Pump हुआ था। Almost zero point five time zero one seven dollar तक गया था और वीडियो भी दिया था कि मैक्सिमम यहाँ तक आप सेल कर सकते हैं zero point five time zero two dollar. Breakout की भी बात की थी कि उसे ब्रेक करेगा तो ही रैली स्टार्ट होगा, वरना अगेन रिजेक्शन और अगेन जहाँ था वहाँ उसके आसपास आपको अगेन अक्लूमेट करने के लिए मौका मिल सकता है। बट अब पिप आपने प्रॉफिट बुक किया ही नहीं है तो अगेन यहाँ पे बाइंग स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि अगेन ये बाइंग जोन के अंदर आया है, अगेन बाइंग जोन के अंदर आया है। तो पार्ट वाइज लीजिएगा और सिक्स के आसपास आए तो ज़्यादा और पार्ट दे सकते हैं, और इसका कोई यूज़ केस नहीं है, मेम है, फोमो के ऊपर चलता है, बट बड़ी कुछ लोगों का हाथ है।
ठीक है, अंदर प्रोजेक्ट देखते हैं, छह नए देखे, अब दो पुराने हैं जो कि ट्रेंडिंग के अंदर रहने वाले Cryptocurrency है, ऑल्ट कॉइन है। एक है इथेरियम क्लासिक 15.53 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। एवरेज ये 30-40 डॉलर ट्रेड, 50 60 50। सोलाना अगेन एक बार काफी जबरदस्त रैली दिखा सकता है, ढाई सौ डॉलर से ऊपर इसका रैंक है। बड़े से बड़े लोग इसकी ब्लॉकचेन का यूज करते हैं, बड़ी बड़ी कंपनी के साथ पार्टनरशिप होता है, वीजा जैसी कंपनी के साथ इस ब्लॉकचेन का यूज होता है। तो सो
तो देखिए दोस्तों, सोलाना उन्नीस डॉलर चल रहा था और इथेरियम क्लासिक पंद्रह डॉलर चल रहा था। काफ़ी लोग कहते हैं ना सोलाना में प्रॉफिट क्यों बुक करवा रहे थे, ये था रीज़न। ये मैंने देखा था, इसे देखने के बिना मैं मतलब नहीं बताता हूँ दोस्तों। यहाँ पे लाइक बनता है सोलाना एंड इथेरियम क्लासिक। अब सोलाना देख लेते हैं सोलाना आज की तारीख में 95 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है।
दोस्तों।
126 डॉलर के आसपास गया था, 132 डॉलर के आसपास काफ़ी एक्सचेंजों के अंदर देखा गया था। प्राइस रेंज देखते हैं और उसके बाद कुछ प्रॉफिट भी बुक कराया था, बट प्रॉफिट में ही करवाया था। मतलब ये अठारह के आसपास ऑलमोस्ट एग्जिट एंट्री लिया था और फर्स्ट प्रॉफिट हमने जो बुक करवाया था तकरीबन 48 डॉलर 45 डॉलर के आसपास, जब 130 परसेंट Pump हो चुका था। और अगेन एक एंट्री एग्जिट करवाया था जो कि 400 परसेंट Pump हो चुका था 87 89। और लास्ट यहाँ पे भी एक बार प्रॉफिट बुक करवाया था जो कि 600 परसेंट के आसपास Pump हो चुका था। अभी भी आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया है तो सोलाना में एक बार प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। अगेन आपको एक मौका सोलाना दे सकता है, जो कि वो मौका होगा मेरे हिसाब से तीस डॉलर के आसपास का। अभी तो आपको अंधेरे में तीर लगेगा, बट मुझे कुछ चांस लगते हैं। 95 चल रहा है, 30-40 के बीच में कहीं भी एक्लूमेंट करने के लिए मौका मिल सकता है। तो 60-70 परसेंट एग्जिट, 40 परसेंट आप बचा सकते हैं। बट कुछ लोग ये बिटकॉइन की तरह सोलाना लेते हैं, लॉन्ग टर्म बहुत लंबा देख रहे हैं, वो फिर अपनी मर्जी से काम कर सकते हैं। तो एक वीडियो था, ज़बरदस्त प्रॉफिट हमने देखा, इसलिए हम टाइम पे प्रॉफिट बुक करवा रहे हैं। अब एंट्री जब लेना होगा तब अगेन मैं बताऊंगा प्रॉफिट बुक, प्रॉफिट बुक क्यों चलता था, क्योंकि ऐसे ऐसे वीडियो हमने बनाए थे 4-5 महीने पहले, तब प्रॉफिट बुक के बारे में एक भी वीडियो नहीं था, क्योंकि तब था एंट्री लेने का मौका, अभी एक प्रॉफिट का मौका है। अब तीन कॉइन ऐसे हैं कि मैं आपको दिखा देता हूँ कि वो रैली कर सकते हैं। हम नए नए प्रोजेक्ट देखते रहते हैं जिसके पीछे बड़ा बड़े बेकर हो, बड़े बड़े वीसीज का फंडिंग हो, बड़े बड़े इन्वेस्टर उसके अंदर मौजूद हो, बड़ी बड़ी सेलिब्रिटी का हाथ हो। तीन प्रोजेक्ट देखते हैं। सबसे पहला प्रोजेक्ट आता है अल्ट लेयर। अल्ट लेयर के अंदर बड़ी बड़ी वीसीज का फंडिंग है, उसके अंदर एक नेम जाना माना है जो कि कोइन बेस के सीटीओ बालाजी का भी इसमें बैकअप है। 0.3 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। हर एक एक्सचेंज के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा। पार्ट वाइज इसे आप देख सकते हैं। थोड़ा करेक्शन और लेगा तो 0.2 डॉलर में भी ये मिल सकता है, बट पार्ट अभी से शुरू कर देना 0.3 से, क्योंकि Crypto में वही बात होती है, पार्ट में लेना होता है, हम कोई भी वेट नहीं कर सकते हैं, ना लेने के लिए ना देने के लिए, क्योंकि 0.3 से भी बाउंस बैक मिल सकता है। 0.2 आए तो हमारे पास पैसा होना चाहिए, तो उसके लिए रास्ता क्या है, पार्ट वाइज एंट्री। और ये लॉन्ग टर्म में क्या इसमें हो सकता है, लॉन्ग टर्म में एक डॉलर के आसपास मुझे शॉर्ट टर्म में लग रहा है उससे भी लंबा देखेंगे बुल रन में चार डॉलर के आसपास मुझे चांस लगते हैं। सेकंड जो प्रोजेक्ट आएगा जुपिटर, जूप, हर एक एक्सचेंज के अंदर देखने को मिलेगा, 0.51 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। इसमें भी मुझे जो पॉसिबिलिटी शॉर्ट टर्म में लगती है, एक डॉलर के आसपास के चांस लगते हैं, बुल रैली में तीन चार डॉलर के आसपास के चांस लगते हैं। तो आप समझ सकते हो 700-800 परसेंट वाले कॉइन ही हम देख रहे हैं, बट जिसका यूज़ के ज़्यादा हो ऐसे ही प्रोजेक्ट देख रहे हैं, क्योंकि हमें उतना ज़्यादा इफेक्ट ना हो, क्योंकि मीम में फिर कभी ऐसा भी होता है डंप होने के बाद वो पंप हो ही नहीं पाते हैं, तो हमारा फंड है वो प्रॉब्लम में फंस सकता है। बट ये जुपिटर जैसे, अल्ट लेयर जैसे एटलीस्ट zero point five, zero point four पे तो ट्रेड कर सकते हैं, ताकि हमारा उतना लॉस ना हो। अगर ये गिर भी जाए तो वापस इतना तो बाउंस बैक हो सकते हैं, तो हमारा पैसा उतना ही रहेगा, लॉस नहीं होगा। तीसरा हमारा जो टॉप प्रोजेक्ट आएगा मांटा। मांटा को मैं एक सोलाना जैसा प्रोजेक्ट मानता हूँ, क्योंकि सप्लाई बहुत कम है। अभी सोलाना का जितना सर्कुलेटिंग में उससे भी कम है, सप्लाई से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सप्लाई के साथ साथ इसका यूज़ केस भी सोलाना जितना ही है, सोलाना जैसे ही इसका यूज़ केस आने वाले टाइम के अंदर बढ़ सकेगा। और बड़ी बड़ी वीसीज का फंडिंग है, मतलब समझ सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट को अगेन पंप किया जा सकता है। नया फ्रेश प्रोजेक्ट है, बार बार ये ट्रेंडिंग में रहेगा, बार बार आपको शॉर्ट टर्म शॉर्ट टर्म में 20-30 परसेंट तो ऐसे ही प्रॉफिट देखने को मिलेगा। बट बाइंग जोन क्या हो सकता है? बाइंग जोन ढाई डॉलर अभी ले सकते हैं, बट एकदम सेफ बाइंग क्या हो सकता है? एकदम सेफ जो बाइंग जोन रहेगा वो दो डॉलर से नीचे रहेगा, कहीं भी आप अक्लूमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था एक वीडियो, मैंने प्रॉफिट बुकिंग के बारे में भी बता दिया, जितने भी प्रोजेक्ट बताए प्रॉफिट बुकिंग अभी भी उसमें कर सकते हैं, 50-60 परसेंट आपको मौका उसमें मिलेगा। और बाइंग के बारे में सोच रहे तो लास्ट वाले तीन प्रोजेक्ट देख सकते हैं, बाकी और हमारा काम चालू ही है, हम बताते जाएंगे कौन-कौन से प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, कहाँ-कहाँ हम उसे देख सकते हैं। पहले उसको जांच कीजिएगा कि यूज़ केस क्या है, लॉन्ग टर्म में क्या कर सकता है, कौन से बैकर है, फिर ही इन्वेस्ट कीजिएगा, क्योंकि हमारे साथ प्रॉब्लम ना हो। और लास्ट में एक और disclaimer दोस्तों कि crypto market high risk and high volatile है। गवर्नमेंट, अमेरिकन गवर्नमेंट इसके पीछे पड़ी हुई है, इंडियन गवर्नमेंट भी पीछे पड़ी हुई है। तो इसमें हम जो कॉइन देख रहे हैं उनमें से कोई पर्सनल कॉइन को उठाया गवर्नमेंट ने और उसको सिक्योरिटी डिक्लेयर किया तो फिर इफेक्ट आ सकता है, क्योंकि कल जाके अमेरिकन गवर्नमेंट ने ये कह दिया कि मानटा है वो सिक्योरिटीज है, सीधा डंप खा जाएगा, एक डॉलर आधा डॉलर आ जाएगा। तो वहाँ पे हमें थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। उसके अलावा इसके यूज़ केसेस अच्छे खासे हैं।